Hello student, I Mrs. Pathan Afrinkhan welcome you for online studies. So children, today we are going to see lesson number 8 of तीसरी इकाई सोजा सोजा नन्ही मुनिया। So let's start the lesson. तो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे लोरी पढ़ो और गाओ। तीसरी इकाई का कविता क्रमांक आठ सोजा सोजा नन्ही मुनिया, इसे लिखा है सूर्य कुमार पांडे जी ने। तो बच्चों चलो शुरू करेंगे। अभी मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ। नैनों में सपनों की परिया, हर पल करे बसेरा, सोजा सोजा नन्ही मुनिया, प्यारा बचपन तेरा। अभी देखो बच्चों, इधर माँ अपने बच्चे को लोरी सुना के सुला रही है और अच्छे अच्छे बातें उसे बता रही है और बोल रही है। तो पहले देखो बच्चों, नैनों में सपनों की परिया, हर पल करे बसेरा। तो माँ अपने बेटी को बोल रही है कि जब तुम सो जाओ तो तुम्हें हर पल परियों के ही अच्छे अच्छे सपने आए और वही देख के तुम आराम की नींद सो जाओ। सोजा सोजा नन्ही मुनिया, प्यारा बचपन तेरा। माँ अपने बेटी को कह रही है कि तेरा ये जो बचपन है वो बहुत ही प्यारा है और तू इस बचपन में अच्छी अच्छी परियों की परियों के सपने देखकर अच्छी नींद सो जाए। तेरी पलकों पर खुशियों के फूल हजारों डोले, कदम कदम पर मिले सफलता अपनी बाहें खोले। अभी माँ अपने बेटी को क्या कह रही है कि जब तू अपने पलके सोने के लिए बंद करे तो उसे खुशियाँ ही खुशियाँ नज़र आए और वह आराम से सो जाए। कदम कदम पर मिले सफलता अपनी बाहें खोले। जिंदगी में वह जहाँ भी कदम रखे तो वहाँ पे उसे सफलता ही सफलता मिले, कभी भी वो अपने ज़िंदगी से निराश न हो। ऐसे कहकर माँ अपने बेटी को लोरी गाकर सुला रही है। अभी तुझको देख लौटा लौट आता है फिर से बचपन मेरा, सोजा सोजा नन्ही मुनिया, प्यारा बचपन तेरा। जब माँ अपने बेटी को पालने में सोते हुए देखती है तो उसे अपने बचपन की याद आती है और फिर माँ कहती है, सोजा सोजा नन्ही मुनिया, प्यारा बचपन तेरा। तेरा ये जो बचपन है वह बहुत ही प्यारा है। अभी इस दुनिया की सुख दुख से अनजानी तेरी बातें, तू खुश है तो ममता खुश है, दिल खुश है खुश है रातें। तो अभी माँ कहती है कि तुम छोटी हो और तुम्हें इस दुनिया की सुख दुख की बातों से अनजान हो। तो इसीलिए यह तुम्हारी जो बातें होती है, वह बहुत प्यारी होती है। तुम खुश हो तो ममता खुश है, दिल खुश है खुश है रातें। तुम खुश रहे, रहोगी तो तुम्हारी माँ भी तुम्हारे साथ खुश रहेगी। शाम सुनाए लोरी तुझको, गाए गीत सवेरा, सोजा सोजा नन्ही मुनिया, प्यारा बचपन तेरा। जैसे ही शाम हो जाए, शाम तुझको लोरी सुनाए और जैसे ही सवेरे तू उठ जाए, वह तू गीत गा के, वह तुझे गीत गा के जगाए। सोजा सोजा नन्ही मुनिया, प्यारा बचपन तेरा। तेरा ये जो बचपन है, वो बहुत ही प्यारा है। तो बच्चों, आशा करती हूँ कि यह कविता आपके समझ में आ आ गई होगी। अभी आगे हम स्वाध्याय देखेंगे। स्वाध्याय क्रमांक एक, सुनो, समझो और दोहराओ। अभी हम बच्चों स्वाध्याय एक में क्या देख रहे हैं कि हमें सुनो, समझो और वह शब्दों को दोहराना है। अभी देखो वहाँ पे चार रंग के चार बॉक्सेस में चार अक्षर दिए गए हुए हैं। अभी कौन से अक्षर है बच्चों? अभी मेरे पीछे आपको दोहराना है। पहला अक्षर है क्ष, उसके बाद में त्र, उसके बाद में ज्ञ और उसके बाद में श्र। इन अक्षरों से कुछ शब्द दिए गए हुए हैं, वह हमें पढ़ना है। अब श से क्षमा, अक्षय, त्र से त्रिवेणी, मित्र, ज्ञ से ज्ञान, विज्ञान और श्र से श्रवण, विश्राम। तो यह शब्द आपको अच्छे से पढ़ना है। और यह जो शब्द है ना बच्चों, यह वर्णमाला, ये वर्णमाला के आखिरी लाइन के अक्षर है, क्ष, त्र, ज्ञ और श। तो ये आपको पढ़ना है और दोहराना है। अभी स्वाध्याय क्रमांक दो, पढ़ो और उनके नाम बताओ। अभी हमें यह पढ़ना भी है और उनके नाम भी बताने हैं। अभी पहला, जादू दिखाने वाला। अभी बच्चों, जादू दिखाने वाला कौन होता है? कौन बताएगा मुझे ये?
वेरी गुड, जादूगर। तो जादू बताने वाला जादूगर होता है। अभी दूसरा, मूर्तियाँ बनाने वाला कौन होता है बच्चों? वेरी गुड, मूर्तिकार होता है। तो मूर्तियाँ बनवाने वाला मूर्तिकार होता है। तीसरा, गीत गाने वाला गायक। वेरी गुड, गीत गाने वाला गायक होता है। अभी तीसरा स्वाध्याय, पढ़ो और रंगित शब्दों को समझो। अभी हमें यहाँ पे कुछ रंगित शब्द दिए हुए हैं, उसे हमें पढ़ना है बच्चों और समझना है। तो पहला, मैं दूसरी कक्षा में पढ़ रहा हूँ। अभी देखो, मैं, अभी इधर मैं और मैं पढ़ने में दोनों एक जैसे शब्द लगते हैं, लेकिन इसके दोनों के अर्थ ये अलग-अलग है। मुझे अपने आप के लिए बोलना है। अब ये जो मैं शब्द है वो हम कब इस्तेमाल करते हैं? जब मुझे खुद के लिए वह इस्तेमाल करना है। और मैं पढ़ रहा हूँ, मैं यानी अंदर का शब्द, यानी मैं कहीं जा रहा हूँ, मैं कहीं से आ रहा हूँ, ये ऐसे जगह पे मैं ये शब्द इस्तेमाल होता है। और मैं यानी मैं खुद, ये मेरी जगह पे हम उसे इस्तेमाल करते हैं। अभी दूसरा, माँ ने पूछा कहाँ गई थी? मुनिया ने कहा मैं खेलने गई थी। अभी देखो, कहा और कहा, ये दोनों शब्द दिखने में और समझने में एक जैसे हैं, लेकिन दोनों के भी अर्थ अलग-अलग है। कहा में चंद्रबिंदु लगाया जाता है, उससे उसका अर्थ बदल जाता है। कहा मतलब कोई प्रश्न हमें पूछ रहा है, और कहा मीन्स बोलना, कहा मतलब कोई हमसे बोल रहा है। अभी जैसे माँ ने पूछा कहाँ गई थी, कहाँ से आ रही थी, यानी कोई हमें प्रश्न पूछ रहा है। और मुनिया ने कहा मैं खेलने गई थी, यानी मुनिया क्या कर रही है, जवाब दे रही है कि मैं खेलने गई थी। अब तीसरा, बिल्ली चूहे की ओर लपकी और वह भाग गया। अभी बच्चों, और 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 ये शब्द उच्चारण में एक जैसे लगते हैं, लेकिन ये दोनों का अर्थ अलग-अलग है। और और मतलब वह शब्द किसी दिशा के तरफ इशारा कर रहा है और और क्या बता रहा है कि दो शब्दों या वाक्य को जोड़ने के लिए कहा जाता है। तो बच्चों, आपको समझ में आया? और बिल्ली चूहे और लपकी और वह भाग गया। अभी चौथा, सोनू खेल रही है, उसकी सहेलियां बैठी है। तो बच्चों, सोनू खेल रही है यानी सोनू एक अकेली लड़की है और वह खेल रही है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक वचन तो है, ये एक वचन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और उसकी सहेलियां बैठी है, तो उसकी जो सहेलियां है वह बैठी है। तो ये जो है, है बच्चों, यहाँ पे सहेलियां है यानी अनेक वचन, अनेक वचन है, यानी बहुत सारी सहेलियां वहाँ पे बैठी हुई है। तो ये जो है, है वह अनेक वचन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अभी स्वाध्याय चौथा, एक शब्द में उत्तर लिखो। अभी हमें यहाँ पे एक शब्द में उत्तर लिखना है। पहला, गीत गाए। अभी हमने कविता देखी बच्चों और पढ़ी भी, तो अभी हमें एक वाक्य में इसके उत्तर देना है। तो गीत गाए, गीत गाए क्या है बच्चों? सवेरा। वेरी गुड। तो गीत गाए सवेरा। अभी दूसरा, सपनों में आती। अभी बच्चों, सपनों में कौन आता है? वेरी गुड, परिया। अभी सपनों में परिया आती है। अभी स्वाध्याय पांचवा, तुमने देखा हुआ कोई सपना कक्षा में सुनाओ। अभी बच्चों, जब हम रात में सोते हैं तो हमें अच्छे अच्छे सपने आते हैं। तो अभी आपको आपका कोई भी एक सपना आपकी टीचर को सुनाना है। अभी देखो, यहाँ पे दो बच्चे आपसे कुछ सवाल पूछ रहे हैं। तुमने सुनी हुई कोई एक लोरी सुनाओ। अभी बच्चों, आप सब बच्चे ही हो और आप हमेशा अपने मम्मी या दादी नानी से लोरी भी सुनते हो, तो आपको कोई भी एक लोरी कक्षा में आकर सुनाना है। अभी देखो, लड़की क्या पूछ रही है, तुम्हें लोरी कौन सुनाता है? अभी बच्चों, आप सबको पता है कि हमें लोरी कौन सुनाता है। हम हमारे नानी, मम्मी या दादी से हमेशा लोरी सुनते हैं। तो बच्चों, हमें लोरी हमारी नानी, दादी या माँ सुनाती है।
तो बच्चों, आशा करती हूँ कि आपको यह कविता और कविता का स्वाध्याय समझ में आया होगा। Now today's homework. So children, you have to complete page number 51 in your classwork notebook. So children, goodbye. Have a nice day.